तो चलिए एक बार फिर से हम आयुष्मान मित्रा के ऑफिशियल डैशबोर्ड पे आ गए हैं और इस वीडियो में हम पिछले वीडियो में अपना मॉड्यूल टू क्लियर किया था। इस वीडियो में हम मॉड्यूल थ्री क्लियर करेंगे, यानी कि यूनिट थ्री क्लियर करेंगे। यूनिट थ्री में हमारा फाइव असाइनमेंट होने वाला है, जो हमारा फाइव असाइनमेंट क्लियर करेंगे। तो यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले तो आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है continue to learning, continue to learning पे क्लिक करना है। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से निवेदन करेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके लिए लाते रहते हैं इसी तरह के। कंटिन्यू टू लर्निंग पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे असाइनमेंट पर लिया जाएगा। सिंपल से आप यहाँ पे असाइनमेंट देखकर यहाँ पे एग्जाम क्लियर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा मॉड्यूल थ्री क्लियर हो चुका है, जिसमें से हमारा यहाँ पे जो लास्ट बीस क्वेश्चन होने वाला था, जिसमें से हमारा सोलह अंक प्राप्त हुआ है, यानी कि अस्सी परसेंट स्कोर प्राप्त हुआ है। तो कौन चार यहाँ पे हमारा क्वेश्चन गलत हुआ है, रिव्यू में आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिए, आपको हर एक क्वेश्चन का हर एक आंसर बताया गया है, असाइनमेंट वन से लेकर और ये हमारा जो फाइव असाइनमेंट होता है अपनी समझ के जांच, यहाँ तक आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर बताया गया। चलिए वीडियो आगे देखते हैं और सारे क्वेश्चन आंसर आंसर जानते हैं। चलिए देखते हैं।
आइए हम आरोग्य मित्र सहायता केंद्र के दौरे से शुरू करते हैं, जहां आपको पोस्ट यानी तैनात किया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ कंप्यूटर के अलावा कई डिवाइस हैं। प्रत्येक डिवाइस लेबल को ड्रैग करें और इसे सही डिवाइस के बगल में रखें। हो जाने के बाद सबमिट पर क्लिक करें। आप सही हैं। Computer, printer, document scanner, webcam, iris scanner, fingerprint scanner, the quick response scanner या क्यूआर स्कैनर और टेलीफोन आपके द्वारा उपयोग किए जाने वाले डिवाइसेस हैं। हार्डवेयर उपकरणों के सत्र में आइए सबसे पहले हम सामान्य हार्डवेयर उपकरणों के बारे में आपके ज्ञान की जांच करें। प्रत्येक उपकरण को ड्रैग करें और इसके द्वारा किए जाने वाले कार्य के बगल में रखें। आप सही हैं। लाभार्थी के इलाज के विभिन्न चरणों के दौरान उनकी तस्वीरें क्लिक करने के लिए आप इसका उपयोग कर सकते हैं। सही विकल्प का चयन करें।
आप सही हैं। निम्न में से किस उपकरण का उपयोग कागजी दस्ता आप सही हैं। अभय, एक आरोग्य मित्र ने पाया कि नया आप सही हैं। प्रिंटर के लेबल को ड्रैग करें और उन्हें प्रिंटर के पार्ट्स के बगल में प्लेस होल्डर पर रखें। आप सही हैं। दस्तावेज़ का प्रिंटआउट लेते समय आप सही हैं। बायोमेट्रिक उपकरण और क्यू इन कार्यों को करने के लिए आप किन उपकरणों का उपयोग करेंगे? उपकरण को खींचें और प्लेस होल्डर पर उसके कार्य के आधार पर रखें और सबमिट पर क्लिक करें। आप सही है। इस फिंगरप्रिंट स्कैनर द्वारा लाभार्थी का पता लगाने में विफल रहने के पीछे का क्या कारण हो सकता है? सभी सही विकल्पों का चयन करें और सबमिट पर क्लिक करें। ये सही नहीं है। कई बार फिंगरप्रिंट स्कैनर उंगलियों के निशान की पहचान नहीं कर पाता है, क्योंकि वे बुढ़ापे, दुर्घटना और शारीरिक श्रम के कारण बदल जाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को उनके कार्य के आधार पर पहचानें। उपकरण को ड्रैग करें और प्लेस होल्डर पर उसके कार्य के बगल में रखें। आप सही है। आधार डेटाबेस से किसी लाभार्थी की जनसांख्यिकीय जानकारी प्राप्त करने के लिए आपको आवश्यकता होगी। सभी सही विकल्पों का चयन करें। ये सही नहीं है। पीएम लेटर और गोल्डन रिकॉर्ड से एचएचआईडी को स्कैन करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? सही विकल्प का चयन करें।
आप सही है। आप आधार सत्यापन के लिए नवासी वर्षीय सरताज सिंह की उंगलियों के निशान को स्कैन करने में असमर्थ हैं। जब आपने उनकी उंगलियों की जांच की तो आपने पाया कि उनकी उंगलियों के निशान फीके पड़ गए हैं। आप उनकी व्यक्तिगत जानकारी कैसे प्राप्त करेंगे? सही विकल्प का चयन करें। आप सही है। आधार सत्यापन के लिए फिंगरप्रिंट स्कैनर और आइरिस स्कैनर दोनों का उपयोग करने की आवश्यकता होती है। सही विकल्प का चयन करें। आप सही है। लाभार्थी डेटा की गोपनीयता विश्व निम्नलिखित में से किसे संवेदनशील व्यक्तिगत डेटा कहा जा सकता है? सभी सही विकल्पों का चयन करें और सबमिट पर क्लिक करें। आप सही हैं। व्यक्तिगत डेटा और संवेदनशील व्यक्तिगत डेटा के बीच में अंतर होता है। मेडिकल रिकॉर्ड, पासवर्ड और बायोमेट्रिक जानकारी संवेदनशील व्यक्तिगत डेटा का एक हिस्सा है। अस्पताल में भर्ती किसी मरीज का दोस्त होने का दावा करने वाला एक व्यक्ति आपके पास आता है और मरीज के मेडिकल टेस्ट के परिणामों के बारे में पूछता है। आपकी प्रतिक्रिया क्या होगी? सही विकल्प का चयन करें। आप सही हैं। सुखराम के चचेरे भाई दीनदयाल ने आपको सुखराम के मेडिकल टेस्ट के परिणामों को जानने के लिए कॉल किया है। आरोग्य मित्र के रूप में आप क्या करेंगे? सही विकल्प का चयन करें। आप सही हैं। आधार या स्वास्थ्य डेटा एकत्र करते समय लाभार्थियों से सहमति लेना आवश्यक है। सही विकल्प का चयन करें। आप सही हैं। श्रीमान प्रकाश, एक लाभार्थी, अपनी चिकित्सा रिपोर्टों की गोपनीयता से संबंधित अपनी चिंताओं के बारे में चर्चा करना चाहता है। आप क्या करेंगे? सभी सही विकल्पों का चयन करें। आप सही हैं। संवेदनशील लाभार्थी डेटा पर ईमेल भेजने या प्राप्त करने के लिए आपको निम्न करना चाहिए। सभी सही विकल्पों का चयन करें।
आप सही हैं। पेपर डॉक्यूमेंट्स को डिजिटल फॉर्मेट में बदलने के लिए निम्न में से किस डिवाइस का उपयोग किया जाता है? सही विकल्प चुनें। सुनील नाम के एक आरोग्य मित्र ने पाया कि लगाया गया नया स्कैनर काम नहीं कर रहा है। उसे पहला कदम क्या उठाना चाहिए? सही विकल्प चुनें। एक डॉक्यूमेंट का प्रिंटआउट लेते समय आपको प्रिंट पर धारियाँ या रेखाएँ नजर आती हैं। इसका कारण क्या हो सकता है? सही विकल्प चुनें। टीएमएस की प्रक्रिया के रूप में लाभार्थियों के उपचार के दौरान मोबाइल फोन का उपयोग उनकी तस्वीरें लेने के लिए किया जाता है। सही विकल्प चुनें। डॉक्यूमेंट को स्कैन करते समय हमेशा डॉक्यूमेंट के फेस को स्कैनर बेड पर ऊपर की तरफ रखें। सही विकल्प चुनें। आरोग्य मित्र सहायता केंद्र पर लाभार्थियों की तस्वीरें क्लिक करने के लिए किस डिवाइस का उपयोग किया जाता है? सही विकल्प चुनें। एक लाभार्थी के आधार वेरिफिकेशन के लिए कौन से दो बायोमेट्रिक डिवाइस का उपयोग किया जाता है? सही विकल्पों को चुनें। निम्नलिखित में से किस पर पीएमजे आईडी उपलब्ध होता है? सही विकल्प चुनें। आधार डेटाबेस से एक लाभार्थी की डेमोग्राफिक जानकारी निकालने के लिए आपको निम्नलिखित में से किसकी जरूरत होगी? सही विकल्पों को चुनें। एक लाभार्थी हरीश वेरिफिकेशन के लिए पीएम लेटर लाया है। बेनिफिशरी आइडेंटिफिकेशन सिस्टम बीआईएस में लाभार्थी को खोजने के लिए सर्च करते समय आप पीएम लेटर की लंबी आईडी टाइप करने में गलतियों को कम करने और समय बचाने के लिए किस डिवाइस का उपयोग करेंगे? सही विकल्प चुनें। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के फंक्शन के आधार पर उनकी पहचान करें। डिवाइस को ड्रैग करें और उसके फंक्शन के बगल के प्लेस होल्डर पर रखें।
मीना नाम की एक लाभार्थी का मोतियाबिंद ऑपरेशन किया गया है। आप उसकी आधार जानकारी जांचने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण उपयोग करेंगे? सही विकल्प चुनें। सुखराम एक पीएमजे लाभार्थी है। सुखराम का दोस्त दीनदयाल सुखराम की ओर से पीएमजे ई कार्ड या गोल्डन रिकॉर्ड लेने आए हैं। एक आरोग्य मित्र के नाते दीनदयाल को सुखराम का गोल्डन रिकॉर्ड या पीएमजे ई कार्ड देना सही है? सही विकल्प चुनें। आपको एक लाभार्थी से एक ईमेल प्राप्त होता है, जिसमें आपसे अनुरोध किया गया है कि आप लाभार्थी को उसके मेडिकल रिकॉर्ड की स्कैन की गई इमेजेस भेजें। आपको क्या करना चाहिए? सही विकल्प चुनें। आधार या स्वास्थ्य डेटा एकत्र करते समय लाभार्थियों की सहमति लेना आवश्यक है। सही विकल्प चुनें। व्यक्तिगत डेटा और संवेदनशील व्यक्तिगत डेटा के बीच अंतर स्पष्ट करें। आइटम्स को ड्रैग कर सही श्रेणी के बॉक्सेस में ड्रॉप करें। राकेश का एक दोस्त सत्यजीत, जो एक लाभार्थी है, आपको कॉल करता है राकेश के मेडिकल टेस्ट के नतीजे जानने के लिए। आरोग्य मित्र के नाते आप क्या करेंगे? सही विकल्प चुनें। आप आधार वेरिफिकेशन के लिए फिंगरप्रिंट स्कैनर के उपयोग से नवासी साल के एक व्यक्ति ब्रजेंद्र सिंह के फिंगरप्रिंट स्कैन नहीं कर पा रहे हैं। जब आपने उनकी उंगलियों की जांच की तो पाया कि उनके फिंगरप्रिंट हल्के पड़ गए हैं। आप उनकी व्यक्तिगत जानकारी कैसे प्राप्त करेंगे? सही विकल्प चुनें। एक लाभार्थी के फिंगरप्रिंट स्कैन लेते समय आप पाते हैं कि फिंगरप्रिंट स्कैनर आधार डेटाबेस से जानकारी प्राप्त करने में विफल रहता है। निम्नलिखित में से इसका क्या कारण हो सकता है? सही विकल्पों को चुनें।
एक लाभार्थी के फिंगरप्रिंट स्कैन लेते समय आपको ब्राउज़र पर K100 आता है, जो एक पॉपअप एरर है। इसका क्या मतलब है? सही विकल्प चुनें।
तो 20 क्वेश्चन आंसर में से हमारे यहाँ पे 16 क्वेश्चन आंसर प्राप्त हो चुका है। चलिए फटाफट हम रिव्यू देखते हैं और इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में। अगला वीडियो में हमारा यूनिट फोर क्लियर होने वाला है। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके लिए हम आयुष्मान मित्रा का सारा क्वेश्चन आंसर यहीं पे लाने वाले हैं। और फाइनली हम आयुष्मान मित्रा का जो हमारा सर्टिफिकेट होगा वो भी डाउनलोड करने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यहाँ पे आप देखिए रिव्यू जो हमारा फोर क्वेश्चन आंसर गलत हुआ है, यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा रिव्यू में। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा।